सो गुड मॉर्निंग गाइस और Current Affairs के रिवीजन वाले सेशन में सबसे पहले महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है? एस्टोनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी? तो आंसर होगा काजा कलास। एस्टोनिया की कैपिटल तालिन है। बताइए किस राज्य सरकार ने नई एम सेंड पॉलिसी को, पॉलिसी 2020 को लॉन्च किया? तो आंसर होगा Rajasthan ने। और धन लक्ष्मी बैंक के एमडी सीईओ कौन बन गए? जे के शिवन बन गए। और धन लक्ष्मी बैंक का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा त्रिशूर, केरल में। बताइए किसे महावीर चक्र से सम्मानित किया गया भी? कर्नल बाबू संतोष को। और पर्यटकों के लिए विश्व का सबसे बड़ा सफेद मगरमच्छ पार्क अभी किस राज्य में खोला गया? उड़ीसा में। उड़ीसा में जो भितरकनिका नेशनल पार्क है ना, वहां पे। और अंकटाड के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2020 में कौन सा देश एफडीआई का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता था? एफडीआई यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। आंसर होगा चाइना। अंकटाड, अंकटाड मतलब होता है United Nation Conference on Trade Agreement और इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। बताइए किस मंत्रालय ने शौर्यवान नाम से ई पत्रिका को लॉन्च किया? तो रक्षा मंत्रालय ने। और किसे मरणोपरांत सर्वोत्तम जीवन रक्षा पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया था? मोहम्मद मोहसिन। बताइए आकाश एन जी मिसाइल का सफलतापूर्वक अभी परीक्षण कहाँ पे किया गया? उड़ीसा में। ये किया था डीआरडीओ ने। और हाँ गाइस देखिए, बैंक एग्जाम को क्रैक करना बहुत ही आसान हो जाता है अगर आपकी स्ट्रेटजी बिल्कुल सही हो तो। और सही स्ट्रेटजी क्या है? ढेर सारी प्रैक्टिस। तो प्रैक्टिस कीजिए Unacademy Bank Combat के साथ और जानिए अपनी ऑल इंडिया रैंक और जीतिए एक्साइटिंग प्राइजेस भी। तो देखते हैं क्या है ये Unacademy Bank Combat. तो ये एक फ्री टेस्ट सीरीज है जो हर संडे को होगी और इसमें होंगे बेस्ट क्वेश्चंस जो बनाए हैं इंडिया के बेस्ट एडुकेटर्स ने। और यहाँ पे आपको मिलेगा हर क्वेश्चन का डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन। तो Bank Combat में हर क्वेश्चन के बाद दिखेगा आपको अपना लाइव ऑल इंडिया रैंकिंग और स्कोर। तो पार्टिसिपेट कीजिए और अपनी तैयारी को ले जाइए नेक्स्ट लेवल पे। और इसी के साथ इस Combat में पार्ट लेने वाले स्टूडेंट्स जीत सकते हैं 1 करोड़ रुपए तक की स्कॉलरशिप और फ्री Unacademy Plus Subscription भी। अब ये अगला Combat कब होगा? ये होगा 2 मई को सुबह 10 बजे। तो जल्दी नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिए गए हैं उन पे क्लिक करके एनरोल करें और अपनी तैयारी को शुरू करें। और अगर आप फर्स्ट टाइम अनअकैडमी पर आ रहे हैं तो यूज़ करें मेरा अनलॉक कोड जो कि है crack exam 10। एनरोल करें टेस्ट में फॉर फ्री और एक्सपीरियंस करें अनअकैडमी प्लेटफॉर्म को। इतना ही नहीं, अगर आप अनअकैडमी का प्लस Subscription भी लेंगे तो इस कोड से आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलेगा। तो सारे इंपॉर्टेंट लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अभी हम बढ़ते हैं आगे।
और इटली के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया, नाम बताइए उनका। उनका नाम था गिउसेप्पे कोंटे। इटली की कैपिटल होती है रोम, करेंसी यूरो। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए ASSOCHAM enterprise of this century award 2020 से सम्मानित किया गया किनको? रतन टाटा जी को। फिर बताइए the most promising business leader Asia 2020 से सम्मानित किया गया विवेक तिवारी को। और अभी जेवर ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या कर दिया? नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये उत्तर प्रदेश का एयरपोर्ट है। अभी उत्तर प्रदेश का तीसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कौन सा बन गया? कुशीनगर, कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। बताइए पूर्वोत्तर भारत का पहला ग्लास ब्रिज कहाँ पे बना? बिहार के नालंदा जिले में। और इसरो के स्पेस सिचुएशन अवेयरनेस के लिए समर्पित कंट्रोल सेंटर का नाम क्या है? नेत्रा। नेत्रा मतलब network for space object tracking and analysis. बताइए किसने अपनी गो ग्रीन पहल शुरू करने की घोषणा की? तो टाटा मोटर्स ने। अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस, इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडिटी डे, ये कब मनाया गया? 20 दिसंबर को। अच्छा, आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल किसे नियुक्त किया गया? एस एस देशवाल को। एस एस देशवाल हैं इसके डायरेक्टर जनरल वर्तमान में। और आईसीसी महिला वर्ल्ड कप 2022 की मेजबानी कौन करेगा? न्यूजीलैंड करेगा। बताइए किस देश को अगले दो ओलंपिक में अपने ध्वज और नाम का उपयोग करने से प्रतिबंधित कर दिया गया? तो आंसर होगा रशिया। बढ़ते आगे। तो चलिए कल के Current Affairs को भी रिवाइज करते हैं। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस, इंटरनेशनल डांस डे, ये कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 29 अप्रैल को। और इसकी थीम रही पर्पस ऑफ डांस। फिर बताइए वाइल्ड इनोवेटर अवार्ड पाने वाले पहले भारतीय महिला कौन बनी है? कृति करंत बनी है। अच्छा, किसे आसिक्स ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? आसिक्स ये जापानी स्पोर्ट्स वियर ब्रांड है, इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया रविंद्र जडेजा को। और किसे वित्त सचिव फाइनेंस सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किया गया? टीवी सोमनाथन को। अच्छा, सीमा सड़क संगठन बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की पहली महिला कमांडिंग ऑफिसर कौन बनी? वैशाली हिवासे। और किस स्थान पर 2021 के एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा? दुबई में होगा। ये पहले दिल्ली में होने वाला था, लेकिन कोरोना के कारण अब ये दुबई में होगा। ये 21 से 31 मई तक होगा। बताइए भारतीय सेना ने लद्दाख इग्नाइटेड माइंड्स कार्यक्रम को शुरू किया, इसका संबंध किससे? शिक्षा से है। इसका मेन उद्देश्य है लद्दाख के वंचित छात्रों को शैक्षणिक सुविधाएं मुहैया कराना, उपलब्ध करवाना। और किस राज्य सरकार ने डॉल्फिन जनगणना संबंधित अभी डेटा को जारी किया? उड़ीसा ने। और इसमें बताया कि चिल्का लेक में डॉल्फिन की संख्या डबल हो गई है। और बताइए आईपीएल में 50 अर्धशतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए कौन? ये सनराइजर हैदराबाद के कप्तान है, नाम इनका डेविड वार्नर। अभी मनोज दास जी का निधन हो गया, ये क्या थे? ये उड़िया लेखक थे।
और अभी ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया? 10.2 परसेंट। बढ़ते हैं आगे। तो स्टैटिक क्वेश्चंस की बात करेंगे। बताओ डीआरडीओ के चीफ कौन है? आंसर होगा जी सतीश रेड्डी। इनका कार्यकाल दो साल के लिए बढ़ा दिया गया था अभी। Who painted my lust red नाम की बुक को किसने लिखा? श्री अय्यर ने, निरुपमा यादव ने लिखा और सदस्यता नाम की बुक को लिखा विजय कुमार ने। बिहार विधानसभा के अध्यक्ष हैं ये और इसको रिलीज किया था बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। एक और बुक है the India way strategies for an uncertain in world. तो आप जान चुके होंगे इसको लिखा है जयशंकर ने, सुब्रमण्यम जयशंकर ने। तो आप जान चुके होंगे इस बुक को लिखा है हमारे विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर ने। फिर बताओ एयरफोर्स डे ये हमने कब मनाया, कब मनाते हैं? 8 अक्टूबर को मनाते हैं। एयर चीफ मार्शल हमारे राकेश कुमार सिंह भदौरिया हैं। अब है नुआखाई फसल, ये उत्सव मनाया जाता है कहाँ पे? उड़ीसा में। चावल की नई फसल आने पे इसको मनाया जाता है। टर्की की कैपिटल क्या है? तो अंकारा है। करेंसी है लीरा। प्रेसिडेंट है रिसेप तैयब एर्दोगान। और वैसे आपने टर्की का नाम सुना होगा न्यूज़ में, अभी ब्लैक सी में नेचुरल गैस के भंडार खोजे गए थे यहाँ पे। गैस्ट्रिक कैंसर नाम की बुक को लिखा किसने? डॉक्टर अशोक के वेद ने, और इसको रिलीज किया था हमारे डोनर मंत्री, development of north east region मंत्री जितेंद्र सिंह ने। बढ़ते हैं आगे, डेज की बात करते हैं। चलो, विश्व समुद्री दिवस बताओ कब मनाते हैं? तो कोई फिक्स डे नहीं है, सितंबर का लास्ट थर्सडे को मनाया जाता है। लास्ट टाइम हमने 24 सितंबर को इसे मनाया था, जिसमें इसकी थीम रही थी sustainable shipping for a sustainable planet. अब ध्यान देना, ये तो हो गया विश्व समुद्री दिवस। एक राष्ट्रीय समुद्री दिवस यानी कि नेशनल मैरीटाइम डे भी होता है, जो हम हर साल 5 अप्रैल को मनाते हैं। फिर है वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे, ये होता है 25 सितंबर को, जिसकी थीम थी ट्रांसफॉर्मिंग ग्लोबल हेल्थ। अब बताओ वर्ल्ड एनवायरनमेंट हेल्थ डे हमने कब मनाया? तो आंसर होगा 26 सितंबर को। और एक वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे भी होता है जो आप जानते ही हो, 5 जून को मनाया जाता है। और बताओ वर्ल्ड टूरिज्म डे, ये होता है 27 सितंबर को, जिसकी थीम रही टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट। वैसे हमने पढ़ा था एक नेशनल टूरिज्म डे भी होता है जो हम मनाते हैं 25 जनवरी को, और 25 जनवरी को ही नेशनल वोटर्स डे भी डे भी मनाया जाता है। फिर है वर्ल्ड रेबीज डे, ये 28 सितंबर को मनाया जाता है, जिसकी थीम थी एंड रेबीज कोलेबोरेट वैक्सीनेट। फिर है वर्ल्ड हार्ट डे, 29 सितंबर को होता है ये, जिसकी थीम थी use heart to beat cardiovascular disease.
अब बताओ international day for food loss and waste reduction 29 सितंबर को हमने इसे मनाया पहली बार अंतर्राष्ट्रीय खाद्य हानि और अपशिष्ट न्यूनीकरण दिवस के रूप में। थीम थी इसकी stop food loss and waste for the people for the planet. अब बताओ अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस, इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे, ये 30 सितंबर को मनाया जाता है, जिसकी थीम थी finding the worlds for a world in crisis. अब बताओ इंटरनेशनल योगा डे, आप जानते ही हो 21 जून को मनाते हैं, लेकिन इसकी थीम क्या रही थी? Yoga for health, yoga at home. आखिरी क्वेश्चन है, वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे 28 जुलाई को मनाया जाता है, जिसकी थीम थी हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइएगा और देखिएगा कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।